मुहमत शमी को वर्टकप 2023 का सबसे सफल बॉलर कहा जाए तो गलत नहीं होगा दो मैच में 5 विकेट लेकर उन्होंने पंजा खोला और फिर टूनामेंट के पहले से में फानल को यादगार बनाते हुए भारत के स्टेज गेंदबाज ने 7 विकेट लेकर बता दिया कि भारत की वर्टकप 2030 की प्रबल दाविदार है वन डे क्रिकेट के दिहास में भारत की तरब से एक पारी में साथ विकेट लेने वाले मुहमद शमी ना सिर्फ पहले गेंद बाज बने बलकि प्लेयर अब दा मैज भी बने मुहमद शमी के इस तहलके के बाद लगता है क्योंकि पतनी हसीन जहां का दिल पिखल गया है मुहमद शमी और उनकी बेगम हसीन जहां के बारे में कौन नहीं जानता दोनों के बीच काफी लंबे समय से विवात चल रहा है दोनों के बीच अब तक कानूनी तौर पा तलाक नहीं हुआ है लेकिन दोनों अलक रह रहे हैं मुहमद शमी ने साथ विकेंड लेकर तहलका मचाया तो बेगम का भी दिल शाथ विखल गया उन्होंने अपने जजबात सोचल मीडिया पर जिस तरह से जाहिर की उस पर लोग खूब चुटकी ले रहे हैं हसीन जान ने सोचल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर की है सोचल मीडिय खेंज का कहना है कि इस पोस्ट के जरिए वो अपने मन का हाल बैया करना चाहरी है दरसल अक्टरस ने गाने पर लिप सिंग की और शर्माती भी नजरा रही है इस वीडियो को रोने कैप्शन दिया है प्योल लब जिस गाने पर शमी की बेगम ने वीडियो बनाया है उसके लिरिक्स है तेरे नाम से ही मुझको दुनिया वाले जानेंगे तेरी सूरत देखकर ह मुझे पहचानेंगे जी आपको बता दें कि हसीन जहां कि यह रीज देखने के बाद अब मुहमद शमी के फैंस ताबढ़ तोर कमेंट कर रहे हैं एक यूजर ने लिखा जिसके ऊपर बीवी का प्रेशन ना हो वो बहुत तेज केंस फेकता है अब आप मुहमद शमी को ही देख लो एक अन्य यूजर ने लिखा पस्तावा तो बहुत हो रहा होगा ना तुमको एक दूसरे यूजर ने लिखा ठुकरा के मेरा प्यार इंतकाम देखेगी आपको बता दें कि पिछले दिनों हसीन जान एक इंटरव्यू में शमी के अच्छी परफॉर्मंस करने पर बयान दिया था उन्होंने कहा था कि कुछ भी हो अच्छा परफॉर्म कर रहा है अच्छा खेलेगा टीम में बना रहेगा अच्छा कमाएगा तो हमारा भविश शिक्योर रहेगा हसीन ने आगे कहा था कि मैं अच्छे प्रदर्शन के लिए टीम इंडिया को शुपकाम ना हैं दूंगी लेकिन उससे नहीं इंटर्णी फॉर्टो सावन लाइट टीवी के लिए डेस्क रिपॉर्ट